2023 के लास्ट में रेडमी दो स्मार्टफोन लॉन्च किया है, redmi 13c 4G, redmi 13c 5G। मेरे पास redmi 13c 4G है। इसका तीन वेरिएंट है, अमेज़न के ऊपर मिलता है। Four G B one twenty eight G B nine thousand rupees में, six G B one twenty eight G B ten thousand rupees में और एक eight G B two fifty six G B eleven thousand five hundred rupees में। मेरे पास four G B one twenty eight G B variant है। ऑफर वगैरह लगाकर ये फोन मुझे पड़ा है आठ हजार में। सबसे पहले चलो अनबॉक्सिंग देख लेते हैं। बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले फोन मिलता है, सिम इजेक्टर पिन दिया गया है और एक यूजर मैनुअल गाइड है। यहाँ पे टीपीयू केस नहीं मिलता। टाइप सी केबल है और एक चार्जिंग एडाप्टर है। फोन का डिजाइन काफी अच्छा है। मेरे पास ग्रीन कलर है, इसका और एक कलर भी आता है ब्लैक कलर, वो थोड़ा सा क्लासिक लुक देता है। अगर आपको ब्लैक कलर पसंद है उसके पास जरूर एक बार चेक करना। ग्रीन कलर के वजह से क्रैचेस वगैरह तो नोटिस नहीं होता, लेकिन हाथों का निशान बहुत ज्यादा नोटिस होता है। तो आप टीपीयू केस लगा के रखा करो, बाजार में बहुत सारे मिलता है, या डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, वहां से भी आप लोग परचेस कर सकते हो। फ्लैट एजेस के साथ आता है, लाइट वेट फोन है, कंफर्टेबल फोन है, एक हाथों में लॉन्ग टाइम तक आप लोग यूज कर पाओगे। इसका जो कैमरा मॉड्यूल और कैमरा के चारों ओर एक जो बॉक्सी डिजाइन दिया है वो थोड़ा सा यूनिक स्टाइल है। 6.74 इंच का एचडी प्लस डिस्प्ले दिया है। देखिए दस हजार के आसपास रेडमी जनरली जो सारे स्मार्टफोन लॉन्च करता है हर एक स्मार्टफोन में फुल एचडी डिस्प्ले देता है, लेकिन पता नहीं क्यों इस फोन में एचडी प्लस डिस्प्ले ऑफर किया है। मैं जब मूवी वगैरह देख रहा था, कलर टोन वगैरह मुझे ठीक ठाक ही लगा है। ऑब्वियसली एचडी प्लस डिस्प्ले में आप लोग ज्यादा एक्सपेक्टेशन लगा भी नहीं सकते। एचडी प्लस डिस्प्ले तो दिया है, लेकिन यूट्यूब में आप लोग 4K 60 FPS करके भी कंटेंट देख पाओगे, लेकिन जब आप लोग 4K set करोगे वहां पे थोड़ा सा लैगिंग इशू आप लोगों को देखने को मिल सकता है। एचडी प्लस डिस्प्ले में 4K का मजा आप कैसे ही लोगे। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, थोड़ा सा स्मूथ एक्सपीरियंस आप लोगों को मिलेगा इस फोन में। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिलता है, लेकिन वो कौन सा ग्लास है, 3 या 5 वो स्पेसिफाइड नहीं किया है। और आउट ऑफ बॉक्स यहाँ पे कोई भी आ, पेपर वगैरह लगा हुआ नहीं है। अगर आप ये फोन खरीद रहे हो एट फास्ट आप लोग यहाँ पे टेम्पर ग्लास लगा के रखा करो। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, आप लोग वहां पे जाके जरूर एक बार चेक कर लेना। मनपसंद टेम्पर ग्लास या बैक केस चुनकर आप लोग खरीद लेना। MediaTek Helio G eighty five processor है, two lakh eighty two thousand इसका अंतुतु स्कोर आया है। इस फोन में बीजीएमआई आप लोग 40 एफपीएस करके खेल पाओगे। मैं इस फोन में बीजीएमआई खेला था काफी टाइम तक, हमारे Gaming Channel में अवेलेबल है, वो वीडियो आप लोग जरूर चेक कर लेना, वहां पे सब कुछ क्लियर करके बताया हूं गेमिंग के बारे में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फिर भी यहाँ पे थोड़ा सा अगर मैं आप लोगों को बताऊं, गेमिंग एक्सपीरियंस इस फोन में बहुत ही बुरा है। देखिए पहले कुछ टीडीएम मैच में यहाँ पे खेला था, एफपीएस तो बहुत ज्यादा गिर गया था, 40 एफपीएस सेट करके रखा था, लेकिन मुझे एफपीएस दे रहा था 25, 30, बहुत ज्यादा फ्लैक्चुएट कर रहा था इसका एफपीएस मीटर टीडीएम में। लेकिन जब मैं क्लासिक मैच खेलने गया ना, क्या ही बताऊं दोस्तों, दो तीन बार क्लासिक मैच में मैं जब इवेंट में उतरने गया इतना ज्यादा लैग हो रहा था और गेम से बाहर निकाल दिया। मैं जब दोबारा स्टार्ट किया गेम रिस्टार्ट हो रहा था, और ये मेरे साथ एक बार दो बार नहीं तीन चार बार हुआ है दोस्तों। तो अगर आप लोग ये फोन ले रहे हो और बीजीएमआई खेलना चाहते हो, आपको बहुत ज्यादा परेशान करेगा। ज्यादा करके क्लासिक मैच में आप जब इवेंट में उतरोगे वहां पे मतलब गेम क्रैश ही कर जाता है। क्या ही बताऊं, पिछले दो वीडियो में मैंने जो फोन का रिव्यू किया था टेक्नो इन्फिनिक्स, वो 6000 के नीचे आता है और उसमें खतरनाक गेमिंग एक्सपीरियंस मिलता है। अगर वैसे ही कुछ इस फोन में मिलता तो मजा ही आ जाता, लेकिन इस फोन में उतना भी अच्छा नहीं मिलता है। तो रेडमी को यहाँ पे ऑप्टिमाइज करना चाहिए। सिर्फ गेमिंग नहीं दोस्तों, मैं जब नॉर्मल यूज करता हूँ ना, बहुत ज्यादा लैग करता है। एप्लीकेशन ओपनिंग क्लोज में भी बहुत ज्यादा जिटर वगैरह मुझे महसूस हुआ है। इवन जब सेटिंग के अंदर बहुत सारे ऑप्शन के अंदर मैं जा रहा था, बहुत लेट काम कर रहा था, मतलब ऑप्शन को दबा दिया, थोड़ा सा एक दो सेकेंड के बाद ऑप्शन ओपन हो रहा था। तो ये सारे छोटे मोटे प्रॉब्लम इस फोन के साथ है। प्री इंस्टॉल कुछ कुछ एप्लीकेशन भी आप लोगों को इस फोन में मिल जाएगा, जिसको आप लोग अनइंस्टॉल भी कर पाओगे, लेकिन मिलता तो है। आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉइड 13 मिलता है, म्यू 14 में रन करता है। देखिए म्यू थोड़ा सा भारी भरकम यूआई है और इस फोन में बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स भी देखने को मिलता है। हमारे Features Channel में 50 प्लस फीचर्स के बारे में बताया हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। डेडिकेटेड सिम स्लॉट है, 3.5 mm जैक का ऑप्शन भी दिया है। रेडमी के हर एक फोन में आईआर ब्लास्टर मिलता है, लेकिन इस फोन में ऐसा कुछ भी नहीं है। 5000 mAh का बैटरी मिलता है। बैटरी सर्विस थोड़ा सा बेटर मैं कहना चाहूंगा, मैं हेवी यूज कर रहा हूं कुछ दिनों से, मतलब मुझे रिव्यू करना था तो उसके वजह से हेवी यूज कर रहा हूं। मुझे दिन भर निकाल के दे देता है ये फोन। अगर आप लोग नॉर्मल यूज करोगे तो वहां पे भी आराम से एक दिन निकाल के दे देगा। सुबह में या रातों में चार्ज में लगाओ, दिन भर चलाओ, कोई दिक्कत नहीं होगा। 18 वाट का फास्ट चार्जिंग एडाप्टर दिया है, दो घंटा ढाई घंटा लगेगा फुल चार्ज होने के लिए, ये आप लोग ध्यान में जरूर रखना। साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर है, फास्ट है, बहुत जल्दी जल्दी ओपन करके भी देता है। अब चलो थोड़ा कैमरा के बारे में बात करते हैं। बैक साइड की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और एक एआई सेंसर है। 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। इस फोन के रियर या सेल्फी दोनों में ही फुल एचडी 30 एफपीएस करके ही आप लोग वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। बहुत सारे इमेजेस वगैरह क्लिक किया हूं, देखिए इमेजेस क्वालिटी मैं एवरेज ही कहना चाहूंगा। इस प्राइस में और भी बहुत सारे ब्रांड है, वीवो या रियलमी, उसका कैमरा थोड़ा सा मुझे बेटर लगता है। ये थोड़ा सा डल पिक्चर निकाल के देता है, थोड़ा सा वॉश आउट कर देता है, कई कबार कलर को भी ठीक ठाक मेंटेन नहीं कर पाता है, थोड़ा सा ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर जैसा लगता है कुछ कुछ इमेजेस। बहुत सारे इमेजेस मैंने क्लिक किया था, ह्यूमन सैंपल वगैरह या पेड़ का नेचुरल सैंपल, बहुत सारे फ्लावर का सैंपल भी मैंने खींचा था। एक एक करके स्टेप बाय स्टेप सारे ही पिक्चर देखिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना ये सारे इमेजेस आप लोगों को कैसा लग रहा है। मुझे दोस्तों इसका कैमरा सैंपल एवरेज ही लगा है। बाकी सेल्फी कैमरा के बारे में बात करा जाए तो इसका भी क्वालिटी मुझे एवरेज ही है। हाँ, डिटेलिंग तो अच्छा है ही सेल्फी कैमरा में, पोर्ट्रेट मोड भी अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के देता है, लेकिन ऑप्टिमाइज का जब बात आए तो ये फोन थोड़ा सा पीछे हट जाता है। जब सेल्फी कैमरा से मैं पिक्चर वगैरह खींच रहा हूँ, बैकग्राउंड में जो स्काई वगैरह है उसको कई हद तक व्हाइट टोन डाल देता है। ये मैंने खुद नोटिस किया हूँ, आप लोग चेक करना और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर आप लोगों को इस फोन का इमेजेस वगैरह ओरिजिनल क्वालिटी में आपके ही फोन में देखना हो ना, डिस्क्रिप्शन में गूगल ड्राइव का लिंक है, तो वहां पे जाओ, जल्दी चेक कर लो और आप अंदाजा लगाओ कि इस फोन का कैमरा आपके लिए कैसा रहेगा। नेटवर्क का कोई भी इशू नहीं है, मैं कॉल वगैरह करके चेक किया हूं, नेटवर्क में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब चलो बात करते हैं क्या ये phone value for money phone, क्या इस फोन को परचेस करना चाहिए। एक तो दोस्तों ये 4G phone है, इसका और एक वेरिएंट है 5G variant. अगर आप लोग रेडमी का ही फोन खरीदना चाहते हो 5G variant के पास चेक कीजिए, 4G variant को स्किप कीजिए। और इसका सबसे बड़ा जो कमियां है क्या पता है, इसका परफॉर्मेंस। नहीं तो गेमिंग ढंग से करके देता है और नहीं तो आप लोगों को डे टू लाइफ यूजेस में अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के देगा। नॉर्मल यूजेस का भी मैं बता चुका हूं, बहुत ज्यादा लैग करता है, कई कबार बहुत लेट भी काम करता है, ये मैंने खुद नोटिस किया हूं। परफॉर्मेंस में कमियां है, अपडेट के जरिए ये फिक्स हो सकता है। अगर रेडमी अपडेट वगैरह देकर फिक्स करे तो आप लोग खरीद सकते हो। अपडेट वगैरह आने के बाद 30 डेज के बाद मैं डिटेल इसका रिव्यू बनाऊंगा और मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से बता पाऊंगा कि 30 डेज के बाद इस फोन में क्या-क्या इंप्रूव हुआ है या इस फोन को परचेस करना चाहिए कि नहीं। अभी के लिए तो मैं थोड़ा सा मना ही करूंगा, थोड़ा सा दूरी मेंटेन करके रखिए इस फोन से। इस फोन के बारे में आप लोग क्या सोचते हो वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और हाँ, लाइक करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।